Hello friends, exam with me के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो फ्रेंड देखिए, आज है आठ अगस्त और आज के महत्वपूर्ण अपडेट्स में हम लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। Polytechnic councelling बहुत जल्द और सीधे होंगे दाखिले, Lekhpal के पाँच हज़ार से ज़्यादा नए पदों पर होगी भर्ती और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती Councelling, CGL tier 2 परीक्षा आज से और CUET update, AU update और आधे से अधिक ने क्यों छोड़ दी Assistant commandant की परीक्षा। तो फ्रेंड देखिए, इन सभी प्रमुख बिंदुओं पर हम लोग डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। और उससे पहले बता दें कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, पॉलिटेक्निक की सीटों पर सीधे होंगे दाखिले और क्यों होंगे दाखिले इसके संबंध में आपको बता दें तो देखिए, पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा में सीटों के सापेक्ष चौवन हज़ार तीन सौ सड़सठ हज़ार छात्र जो है कि कम पास होने की वजह से इस बार दाखिले में मारामारी कम होगी और इससे देखिए पॉलिटेक्निक कॉलेज में छात्रों को यहाँ पर सीधे दाखिले का यहाँ पर मौका मिल सकेगा। देखिए, सीटों के सापेक्ष उच्च जो उत्तीर्ण छात्रों की संख्या है वो कम है और सीटों का ब्यौरा मिलते हैं देखिए Councelling का जो शेड्यूल है वो जारी कर दिया जाएगा। और फिलहाल देखिए सितंबर के पहले सप्ताह में यहाँ पर Councelling शुरू करने की यहाँ पर योजना है और Councelling की देखिए तैयारी जोरों पर है और कई चरणों में यहाँ पर Councelling होगी। सीटों के सापेक्ष पास छात्रों की संख्या कम होने की वजह से छात्र कॉलेजों में यहाँ पर सीधे जो है दाखिले ले सकेंगे। और देखिए यहाँ पर जो इसका शेड्यूल है, देखिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद ने अभी तक Councelling का शेड्यूल जारी नहीं किया है और हालांकि परिषद ने देखिए सितंबर के पहले हफ्ते में Councelling कराने की तैयारी तेज कर दी है। और देखिए प्रदेश में कुल एक सौ चौवन जो है कि गवर्नमेंट और उन्नीस अनुदानित और जो है कि ग्यारह सौ सतहत्तर जो है कि प्राइवेट पॉलिटेक्निक कॉलेज यहाँ पर संचालित होते हैं और जिसकी देखिए प्रवेश परीक्षा अठारह जुलाई को कराई गई थी और दो लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस सीटों पर हुई प्रवेश परीक्षा में एक लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ साठ अभ्यर्थी ही यहाँ पर पास हो सके थे। और देखिए डेढ़ माह से अधिक जो है कि बीत जाने के बाद जो है कि अभी तक शेड्यूल इसका जारी नहीं किया जा सका है Councelling का। तो Councelling में हो रही देरी से छात्रों के दाखिले का इंतजार करना पड़ रहा है और अधिकारियों का कहना है कि परिषद जो कि पंद्रह अगस्त के बाद जो है Councelling का जो शेड्यूल है वो यहाँ पर जारी कर देगा, यानी कि आपका जो Councelling का शेड्यूल है वो पंद्रह अगस्त के बाद जो है जारी कर दिया जाएगा और सितंबर में आपका जो Councelling है वो यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी। और देखिए Lekhpal के रिक्त पदों पर होगी भर्ती और देखिए पाँच हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं और देखिए आठ हज़ार पचासी पदों पर भर्ती के बावजूद बत्तीस सौ तैंतीस पद हैं रिक्त। जैसा कि आपने अभी कुछ दिन पहले ही इकतीस जुलाई को देखा कि आठ हज़ार पचासी पदों के लिए Lekhpal के एग्जाम कंडक्ट कराए गए थे और जिसमें धांधली भी देखने को मिली है और इसी की वजह से देखिए कट ऑफ जो है कि ज़्यादा जाने की उम्मीद है। तो हम लोग जल्दी कट ऑफ का एक नया वीडियो लेकर आएंगे जिसका एनालिसिस करने के बाद जो है कि वो फाइनल कट ऑफ रहेगा और उसी के इर्द गिर्द आपका यहाँ पर कट ऑफ रहने वाला है। तो देखिए प्रदेश में जल्द ही राजस्व Lekhpal के पाँच हज़ार से ज़्यादा पद खाली हो जाएंगे, जिसमें देखिए लगभग दो हज़ार पद लेखपालों के राजस्व निरीक्षक के पद इसी माह प्रस्तावित प्रोन्नति पदोन्नति के बाद रिक्त होंगे और Lekhpal संवर्ग की इन रिक्तियों को भरने के लिए राजस्व परिषद जो है तैयारी कर रहा है।
और देखिए लेखपालों के लगभग तीस हज़ार आठ सौ सत्ताईस जो है कि पद सृजित हैं, इनमें से छत्तीस सौ पद अस्थायी तौर पर सृजित हैं। और देखिए लेखपालों के कुल पदों में से उन्नीस हज़ार पाँच सौ नौ पद जो है कि वर्तमान में भरे गए हैं और ग्यारह हज़ार तीन सौ अट्ठारह खाली हैं और खाली पदों में आठ हज़ार पचासी को भरने के लिए यूपी ट्रिपल अस्सी ने लिखित परीक्षा यहाँ पर कंडक्ट करा ली है। और उसके बाद देखिए तीन हज़ार दो सौ तैंतीस पद यहाँ पर खाली रहेंगे। उधर राजस्व निरीक्षक के बाईस सौ से अधिक रिक्त पद लेखपालों और अमीनों की पदोन्नति के कारण यहाँ पर भी खाली हो जाएंगे। तो करीब पाँच हज़ार से ज़्यादा जो पद हैं वो यहाँ पर फिर से जो है कि आपको Lekhpal के देखने को मिलेंगे। और इसमें देखिए बाईस अगस्त को बैठक के बाद जो है कि इनकी प्रोन्नति यहाँ पर कर दी जाएगी। देखिए अगली सूचना है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में काउंसलिंग को लेकर। तो देखिए सत्रह अगस्त से बीस अगस्त तक फिर से होगी काउंसलिंग। और प्रसिद्धि देखिए प्राथमिक स्कूलों को उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के तहत एक और काउंसलिंग सत्रह से बीस अगस्त तो होगी, क्योंकि देखिए अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में चयन के बावजूद उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आवेदन करने वाले शिक्षकों को बेसिक शिक्षा विभाग ने ज्वाइनिंग के लिए एनओसी देने से इनकार कर दिया था। और इससे नाराज जो है कि शिक्षक ने अन्य शिक्षकों ने यहाँ पर याचिका दायर कर दी थी हाईकोर्ट ने। फिर हाईकोर्ट ने एनएससी जो एनओसी देने के लिए यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देने के लिए यहाँ पर आदेश दे दिया था, जिससे कि यहाँ पर काउंसलिंग जो है कि फिर से यहाँ पर कंडक्ट कराई जा रही है। देखिए यहाँ पर CGL tier 2 की परीक्षा आज, आज जो है कि है और आज से जो है कि स्टार्ट हो रही है और जो है कि दो दिनों तक लगभग चलेगी। दस अगस्त से देखिए यहाँ पर इसके एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे। देखिए एसएससी सीजीएल यानी कि ग्रेजुएट लेवल परीक्षा दो हज़ार इक्कीस की टीयर टू परीक्षा आठ एवं दस अगस्त को जो है कि आयोजित होगी और परीक्षा दो पालियों में सुबह नौ से ग्यारह और अपराह्न जो है कि दो से चार बजे तक यहाँ पर कंडक्ट कराए जाएंगे। और देखिए यहाँ पर पिछले हफ्ते हुई जो है कि C U T, C U E T की जो परीक्षा है वो अब रद्द हो गई। अब जो है कि चौबीस से अट्ठाईस अगस्त तक इनके एग्जाम कंडक्ट कराए जाएंगे। तो फिर रिजल्ट सितंबर में आएगा, फिर जो है इनकी जो, जो एडमिशन है वो फिर नवंबर में होगा, फिर इनका प्रोसेस ऐसा ही चलेगा। तो देखिए तकनीकी खामी कारण पिछले हफ्ते रद्द हुई केंद्रीय विश्वविद्यालय साझा प्रवेश परीक्षा यानी कि C U E T U G चौबीस से अट्ठाईस अगस्त तक आयोजित कराई जाएगी। और एन टी ए यानी कि राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी ने कहा कि इन परीक्षार्थियों को नए प्रवेश पत्र जारी किया जाएगा। और एन टी ए ने बताया कि तीसरे चरण की जो परीक्षा है पूर्व निर्धारित परीक्षा सत्रह अठारह बीस अगस्त को कराई, करानी जाएगी। और एन टी ए के जो वरिष्ठ निदेशक हैं इनका कहना है कि पंद्रह हज़ार आठ सौ ग्यारह अभ्यर्थियों ने यहाँ पर अलग तारीखें रखने का यहाँ पर अनुरोध किया। तो देखिए फ्रेंड्स इनका जो है कि अभी टेक्निकल जब खामियां इतनी हैं तो अभी तक ये एडमिशन जो है कंबाइंड ये सब अभी लेने में इतनी खामियां हैं तो इसको जो है कि जब तक क्लियर ना कर लें तब तक जो है कि इनको ये सब जो है कि कंडक्ट नहीं कराना चाहिए। और देखिए यहाँ पर आधे से अधिक ने छोड़ दी जो है assistantcommantant की भर्ती परीक्षा। और शहर के देखिए छत्तीस केंद्रों में परीक्षा के लिए तेरह हज़ार छः सात सौ चौंसठ अभ्यर्थियों ने यहाँ पर पंजीकृत थे। यूपी S C यानी कि संघ लोक सेवा आयोग की ओर से रविवार को आयोजित असिस्टेंट कमांडेंट भर्ती परीक्षा आधे से अधिक अभ्यर्थियों ने छोड़ दी। महज जो है कि पैंतीस फीसद अभ्यर्थियों ने ही यहाँ पर उपस्थिति दर्ज कराई है। तो देखिए, असिस्टेंट कमांडेंट भर्ती परीक्षा में शहर के छत्तीस केंद्रों में आयोजित परीक्षा दो पालियों में, यानी सुबह के दस से बारह और शाम को दो से चार तक जो है हुई और दोनों पालियों में परीक्षा के लिए कुल तेरह हज़ार सात सौ चौंसठ अभ्यर्थी पंजीकृत थे, जिसमें से देखिए पैंतीस परसेंट अभ्यर्थियों ने ही यहाँ पर परीक्षा में शामिल हो पाए। चूँकि रविवार को इलाहाबाद विश्वविद्यालय की पीजी प्रवेश परीक्षा की थी और इस परीक्षा में शामिल कई अभ्यर्थियों ने असिस्टेंट कमांडेंट की परीक्षा, जो भर्ती परीक्षा के लिए यहाँ पर आवेदन किया था, इसीलिए जो है कि इसी यही रीजन यहाँ पर बताया जा रहा है कि उसी की वजह से यहाँ पर इसमें उपस्थिति कम देखने को मिली है। तो देखिए, जो पीजी की प्रवेश परीक्षा सुबह साढ़े सात से साढ़े नौ तक हुई और पाली में आयोजित की गई है, जबकि असिस्टेंट कमांडेंट की पहली पाली की परीक्षा जो है दस बजे शुरू होने के कारण जो है कि इसमें ऐसा देखा गया कि जो अभ्यर्थी हैं वो यहाँ पर बहुत ही कम जो है कि देखने को मिले हैं। और देखिए, इलाहाबाद विश्वविद्यालय की बात करें, देखिए पूरी हुई पीजी प्रवेश परीक्षा माह के अंत में होंगे दाखिले। और देखिए, आखिरी दिन पीजीएटी की परीक्षा में अट्ठासी दशमलव छः चार फीसद रही उपस्थिति, अन्य विश्वविद्यालयों से आगे निकल गया क्योंकि सभी एनटीए से एडमिशन कराने में भी बिजी हैं। जब एनटीए भी एग्जाम कराएगा उसके बाद रिजल्ट घोषित करेगा, तब तक यहाँ पर सितंबर तक पीजी में दाखिले की प्रक्रिया जो है इलाहाबाद विश्वविद्यालय में यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। वहीं देखिए, इलाहाबाद विश्वविद्यालय एवं संगठक महाविद्यालयों पर स्नातक पीजी और अन्य पाठ्यक्रमों में दाखिले लिए प्रवेश परीक्षा रविवार को पूरी हो जाएगी। आखिरी दिन पीजीएटी की परीक्षा में देखिए अट्ठासी दशमलव छः चार फीसद अभ्यर्थियों ने यहाँ पर उपस्थिति दर्ज कराई है। और परिणाम देखिए, परीक्षा परिणाम के जो इनके परिणाम है पंद्रह से बीस अगस्त के बीच जारी किए जाने की तैयारी है और अगस्त के अंत में दाखिले की जो प्रक्रिया है शुरू होने की उम्मीद है। और इसके बाद देखिए एलएलबी और एलएलएम वगैरह की परीक्षाएँ ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में यहाँ पर कंडक्ट कराए गए थे और उसमें भी देखिए अभ्यर्थी जो है सत्तासी दशमलव पाँच फीसद जो है कि उपस्थिति यहाँ पर रही थी। और देखिए पीजीएटी के लिए पंद्रह हज़ार पचास अभ्यर्थी जो है कि यहाँ पर पंजीकृत थे, जिसमें से तेरह हज़ार तीन सौ इकतालीस अभ्यर्थी यहाँ पर शामिल हुए। प्रयागराज में बाईस केंद्र बनाए गए थे, जिसमें से ग्यारह केंद्र ऑफलाइन और ग्यारह केंद्र जो है वो ऑनलाइन बने थे। और यूपी के देखिए छः शहरों के में परीक्षा, यूपी के जो है छः शहरों में परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। और यूपी के देखिए बाहर पटना में, तिरुवनंतपुरम, कोलकाता और नई दिल्ली में यहाँ पर प्रवेश परीक्षा यहाँ पर आयोजित कराई गई थी। और देखिए जो प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट है वो पंद्रह से बीस अगस्त तक जारी करने करने के बाद जो है कि बीस अगस्त से ही को ही परिणाम भेजने की तैयारी है। और आपकी जो काउंसलिंग है वो जो प्रवेश प्रक्रिया है वो पंद्रह सितंबर से प्रवेश प्रक्रिया जो है पूरी होने की यहाँ पर उम्मीद बताई जा रही है। तो फ्रेंड्स ये रहा है मॉर्निंग का अपडेट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching this video.